ओम शान्ति आज दिनांक 27 जुलाई 2022 प्राताह मुरली बाप दादा मदुबन बाबा भोले मीठे बच्चे तुम्हें अब आसुरी आउगुण निकाल इस वरिये गुण धारण करने हैं बाप से अपना 21 जन्मों का स्वराज्य लेना है मीठे बच्चे तुम्हें अब आसुरी आउगुण निकाल इस वरिये गुण धारण करने हैं बाप से अपना 21 जन्मों का स्वराज्य लेना है अर्थात संगम युग पर पिता परमात्मा भारत भुमी पर आते हैं जो देविय संप्रदाय के होते हैं उन्हें 21 जन्मों का वर्षा देने के लिए तो बाबा कहते तुम यहां मेरे पास आते हो 21 जन्मों का स्वराज्य अधिकार प्राप्त करने अब तक 63 जन्मों से तुम रावन राज्य में थे आसूरी मत पर चल रहे थे आसूरी गुण तुम में भर गए थे अब तुम बच्चों को मैं आकर आसूरी अवगुणों से मुक्त कराता हूं और इस वरिये गुण धारन कराता हूं अर्थात आसूरी संप्रदाय को परिवर्तन कर इस वरिये संप्रदाय की इस्थापना करने के लिए आता हूं तो अब तुम बच्चों को अपने सब आसूरी गुण निकाल इस वर ये गुण धारन करने हैं प्रश्न किया बाबा ने बाप की कौनसी एक्ट चलती है जो तुम बच्चों की भी होनी चाहिए बाबा की कौन सी एक्ट चलती है जो बाबा कहते तुम बच्चों की भी होनी चाहिए उत्तर में बाबा कहते बाप की एक्ट है सभी को ग्यान और योग सिखाने की यही एक्ट तुम बच्चों को भी करनी है पतितों को पावन बनाना तुम्हारा धंदा ही है रूहानी सर्विस करना कोई कोई बच्चे सरीर छोड़ कर जाते हैं फिर नया सरीर ले यही मेहनत करते हैं दिन प्रति दिन तुम्हारी सर्विस बढ़ती जाएगी अर्थात बाबा आता है कल्प पहले मुवफिक हम बच्चों को ग्यान योग सिखलाने ग्यान योग के आधार पर बाबा हम बच्चों को पतित से पावन बनाते और हम बच्चों को पतित से पावन बनाने का स्रेष्ट कारिप्रदान करते तो बाबा कहते अभी तुम बच्चे बाबा के बने हो जो बाबा का धंदा है पतितों को पावन बनाने का वही तुम बच्चों का धंदा है बाबा कहते दिन प्रती दिन सर्विस बढ़ती जाएगी क्योंकि जैसे जैसे विनास करीब आएगा तब सभी मनुष्यों को बेराग्य आएगा और वे भी समझने लगेंगे कि यही महाभारत लड़ाई है क्रश्न तो हो ना सके निराकार पिता परमात्मा ही स्वर्ग का रचियता है तो बाबा कहते अब तुम बच्चों को यही रूहानी धंदा करना है जो बाप आकर करते हैं घ्यान और योग सिकला कर पतितों से पावन बनाना है गीत सुनाया बाबा ने ओम नमो शिवाए ओम शान्ती यह गीत यहाँ सोबता है क्योंकि यह उचे ते उचे सिव बाबा की महिमा है रुद्र बाबा नहीं सिव बाबा सिव वा रुद्र बाबा सही है फिर भी सिव बाबा कहना अच्छा लगता है तुम भी सरीर ले बैठे हो बाप भ्रम्मा द्वारा समझा रहे हैं नहीं तो सिव बाबा बोल कैसे सके वह चेतन्य है सत है ग्यान का सागर है जरूर ग्यान ही सुनाएंगे अपना परिचय देना यह भी ग्यान हुआ फिर रचना के आदी मद्य अंत का ग्यान अर्थात समझानी देते हैं इसको भी ग्यान कहा जाता है किसको समझाना यह ग्यान देना सो भी इसवर के लिए समझाना ग्यान है बाबा कहते फिर रचना के आदी मध्य अंत का ग्यान अर्थात समझानी देते हैं इसको भी ग्यान कहा जाता है किसको समझाना यह ग्यान देना है सो भी इसवर के लिए समझाना ग्यान है सो तो इसवर ही खुद परिचाय देते हैं अंग्रेजी में कहते भी हैं फादर सोच सन बाप आकर अपना और स्रश्टी के आदी मध्य अंत का परिचाय देते हैं रिसी मुनी आदी सब कहते हैं हम रचियता और रचना को नहीं जानते हैं अभी बाप ने समझाया है तो समझा जाता है यह ग्यान कोई दे नहीं सकते जिस ग्यान से मनुष्य उचे ते उचे पद पाते हैं जरूर उच ते उच पद है ही देवी देवताओं का अब तुम बच्चे जानते हो अखंड अटल पवित्रता सुख सांती संपत्ती ही हमारा इस्वर्य जन्मसिद अधिकार है जो फिर से ले रहे हैं इस्वर्य जन्मसिद अधिकार सुक धाम और आसूरी जन्म सिद्ध अधिकार दुख धाम है रावन द्वारा हम पतित बनते हैं रावन से बरसा मिलना ही है पतित बनने का फिर पतित से पावन एक परमात्मा राम ही बनाते हैं यह किसको पता नहीं है कि रावन आधा कल्प का पुराना दुस्मन है भारत का कहते हैं राम राज्य चाहिए अर्थात यह रावन राज्य है परंतु अपने को पतित अत्वा रावन समझते नहीं है अब यह आसूरी संप्रदाय बदल देविय संप्रदाय बन रही है तुम यहां आते ही हो आसूरी अउगुणों को निकाल इस वर यह गुण धार करने वाला बाप ही है तुम जानते हो अब हम आये हैं बेहद के बाप से अपना फिर से जन्मसिद्ध अधिकार 21 जन्मों का स्वराज्य लेने यहां बैठे ही हैं सूर्यवंसी चंद्रवंसी स्वराज्य प्राप्त करने जो स्वराज्य तुम कल्प कल्प प्राप्त करते आ आए हो गवाते हो फिर पाते हो यहा तो बुद्धी में रहना चाहिए न अब हम बाप से वर्सा लेते हैं वर्सा लेने वाले बच्चों को बाप को याद करना पड़े यहा तो बुद्धी में आना चाहिए कि हम माता पिता बाबा कहते यहा तो बुद्धी में आना चाहिए ह हम मात पिता के सम्मुख पैटे हैं। वर्सा लेने के लिए वह ब्रह्मा मुख से हमको सुनाते हैं। जो गोध लेते हें वह ज़रूर ब्रह्मन कहलाएंगे। यहाग्यान यज्जी हैं फिर यज्जी कहो वा पाट साला कहो। एक ही बात है जब रुद्र यग्य रचते हैं तो पाट साला भी बना देते हैं फिर एक तरफ वेद सास्त्र आदी एक तरफ गीता एक तरफ रामायन आदी रखते हैं जिनको रामायन सुनना है वहाँ उनके तरफ जाकर सुने जिसको गीता सुनना है वहाँ उनके पास जाकर स यह रुद्र ग्यान यग्ये है जिसमें सब कुछ स्वाहा होना है स्रश्टी का आदी स्रश्टी का अंत है तो सभी यग्यों का भी अंत है बाबा कहते स्रश्टी का अंत है तो सभी यग्यों का भी अंत है ग्यान यग्ये तो एक ही है बाकी जो अनेक प्रकार के यग्ये हैं व वहाँ है material यग्य, जिसमें जो तिल आदी सामगरी पड़ती है, यहाँ है बेहद का यग्य, इसमें यहाँ सब स्वाहा हो जाएगा, फिर से नई पेदाईस होती है, वहाँ दुख देने वाली कोई चीज होती नहीं, यहाँ तो कितना दुख है, बीमारियां आदी कितनी व्र पा रही हैं, भिन भिन प्रकार के दुख रोग निकलते जाते हैं, ड्रामा में यहाँ सब नूंद है, जैसे मनुष्य वेसे किसम किसम के दुख निकलते जाते हैं, किसको कहा जाता है दुखधाम, बाबा कहते इसको कहा जाता है दुखधाम सोकवाटी का, मनुष्य दुख ही है क्योंकि रावन राज्य है राम राज्य में रावन होता ही नहीं आधा कल्प है सुगदाम आधा कल्प है दुगदाम राम निराकार परंपिता परमात्मा को कहते हैं एक है रुद्र माला निराकारी आत्माओं की और फिर विश्णु माला बनती है साकारी वहां तो राजाई की है फिर वहां नंबरवार राज्य करते हैं यहां तुम बच्चों को अच्छी रीती समझना और समझाना है जितना जितना समय बीटता जाएगा उतना उतना घ्यान सौल्ट होता जाएग इतना स्वार्ट में समझाने के लिए बाबा युक्तियां रच रहे हैं विनास के समय मनुष्य को बेराग्य आएगा फिर समझेंगे कि बरोबर यह वही महाभारत की लड़ाई है जरूर निराकार भगवान भी होगा क्रश्न तो हो नहीं सकता निराकार को ही सर्व का पतित पावन सर्व का सदगती दाता कहा जाता है यह टाइटल कोई को दे नहीं सकते बाबा ने यह भी समझाया है पवित्र आत्माएं कभी अपवित्र दुनिया में पेर नहीं रख सकते तुम लक्ष्मी से धन मांगते हो परंतु लक्ष्मी कहां से लाएगी यहां भी बाबा कहते मम्मा बाप से धन लेती है यहां सरस्वती साथ ब्रह्मा है वहां भी दोनों जरूर चाहिए निसानी चाहिए कहां से धन मिलता जरूर है इसलिए महा लक्ष्मी की पूजा होती है उनको चार भुजाएं देते हैं टांग तो इतनी देते नहीं रावन को दस मुग देते हैं टांगे तो नहीं देते हैं तो सिद्ध होता है ऐसे मनुश्य होते नहीं है यहा है समझाने के लिए जब कोई का पती मरता है तो उसकी आत्मा को invite किया जाता है बाबा कहते जब कोई मरता है तो उसकी आत्मा को इन्वाइट किया जाता है परंतु आय कैसे ब्रामन के तन में आती है बुलाया जाता है यहर रस्म रिवाज ड्रामा में नुदी हुई है फिर जो होता है वहां आत्माएं आती है आत्मा को बुला कर उनको खिलाते हैं यहां बाप तो खुद आकर तुम बच्चों को सिकलाते हैं बाबा कहते यहां बाप तो खुद आकर तुम बच्चों को खिलाते हैं तो अब तुम बच्चों का धंदा ही है सर्विस का बाबा कहते तो अब तुम बच्चों का धंदा ही यहा सर्विस का हुआ सरीर छोड़ कर फिर कहां जन्म ले फिर मेहनत करते हैं तुम्हारा है ही पतितों को पावन बनाने का धंदा तुम आगे चल देखेंगे कैसे सर्विस बढ़ती है कल्प पहले भी ऐसा हुआ था वही रियल है तुम बच्चे जानते हो जो कुछ होता है कल्प पहले मुआफिक बाब भी ग्यान और योग सिखलाने की वही एक्ट करते हैं जो कल्प पहले की है इसमें जरा भी फरक नहीं पड़ सकता यह ड्रामा है न हम आत्माएं घर से आती हैं मनुस्य तन धरन कर पाड़ बजाती हैं चोरियासी जन्मो का बाबा कहते चोरियासी जन्मो को और ड्रामा के चक्र को पूरा समझना है और कोई जानते नहीं है हम खुद ही नहीं जानते थे तुमने ही कल्प पहले जाना था अब फिर से जान रहे हो रचियता और रचना के आदी मद्य अंत का राज अब समझा है तुम्हारी बुद्धी में यह रहना है उचते उच बाप है वही वर्सा देते हैं फिर है ब्रह्मा विश्नु संकर ब्रह्मा द्वारा इस्थापना होती है फिर वही पालना करते हैं विश्नु के बाबा कहते हैं विश्नु पूरी के मालिक बन विश्नु पूरी कहो वा लच्मी नरैन की पूरी कहो बात एक ही है तुम जानते हो हम सूर्य वंसी चंदर वंसी वर्षा बाप से ले रहे हैं 21 जन्मों के लिए बाप कहते हैं बच्चे तुम हमारे थे हमने तुमको भेजा पाड़ बजाने यह भी ड्रामा में नूद है कोई कहा नहीं जाता है यह भी तुम समझते हो जो अच्छ की रीती पुरुशार्थ करेंगे वह फिर नंबरवार सुकधाम में आएंगे तुम याद करते हो सुकधाम को जानते हो यह दुगधाम है और कोई को पता नहीं है तुम बच्चों की बुद्धी में आता है कि यह दुगधाम है तुम सुकधाम इस्थापन करने वाले तो समझते हैं न हम उनके हैं पहले भी लोकिक फिर दूसरा भी लोकिक ही संबंद रहता है यहां लोकिक फिर पारलोकिक हो जाता है तुम जानते हो अभी हम राम के बने हैं बाकी तो सब रावन कुल के हैं एक तरफ वहा दूसरी तरफ हम आत्मा समझती हैं बरोबर मैंने 84 जन में पूरे किये हैं मैं आत्मा एक पुराना सरीर छोड़ दूसरा नया लेती हूं पुरुशार्थ कर रहे हैं ज्यान सागर पतित पावन सदगती दाता बाप दादा द्वारा बाबा कहते पुरुशार्थ कर रहे हैं ज्यान सागर पतित पावन सदगती दाता बाप द्वारा वहा इस ब्रह्मा तन द्वारा पढ़ाते हैं पढ़ती आत्मा है आत्मा में ही बेरिष्ट्री आदी के संस्कार रहते हैं ना आत्मा बोलती है आरगंस द्वारा तुमको आत्म अभिमानी बनने में बड़ी महनत लगती है बाप राय देते हैं अमरत बेले का समय मसूर है उसी समय अपने को आत्मा समझ बाप को याद करते रहो तो तुम्हारी आत्मा पर जो कट लगी हुई है वह साफ हो जाएगी यहां तुम बाप की याद में बैठते हो और कोई तकलिफ की बात नहीं जैसे बच्चा बाप को याद करता है वहा है बेहत का बाप वहा आत्मा सरीर को याद करती है अब तुम आत्मा अपने बाप को याद करती हो बाप कहते हैं मैं बेहत का बाप हूँ जरूर बेहत का सुख दूँगा कल्प पहले दिया था बरोबर भारत विश्व का मालिक था दुस्मन आदी कोई नहीं था अभी तुम सुखदाम के मालिक बन रहे हो तो तुम स्वर्ग के लायक थे बाबा कहते जो तुम स्वर्ग के लायक थे अब नर्क के लायक बन पड़े हो फिर स्वर्ग के लायक बनाने बाप आये हैं पहले निराकार सिव की जैनती होती है फिर गीता जैनती होती है सिव बाबा जब आते हैं तब भगवानु वाच होता है तो गीता की भी जैनती हो जाती है बाप ने आकर जो सुनाया उसकी फिर गीता बनी यह भी तुम बच्चे जानते हो कि रावन किसको कहा जाता है अब इस रावन राज्ये का विनास होना है मोत सामने खड़ा है कल्प पहले भी यह दुनिया बदली थी कितनी अच्छी रीती समझाया जाता है मेहनत है घर गरस्त में रहते कमल फूल समान पवित्र रहे फिर साथ में यहा कोर्स उठाओ टीचर से पूछो कोर्स तो बड़ा सहज है घर में रहते मुझे याद कर रचना के आदी मध्य अंत को जानो साथ रोज समझने वाले भी कोई निकलते हैं हर एक मनुष्य की रग देखी जाती है देखा जाता है इनकी लगन भहुत अच्छी है तडपते हैं हम बाबा का ग्यान तो बाबा कहते तडपते हैं हम बाबा का ग्यान तो सम्मुक सुने उनकी सकल वाता वरण से समझ सकते हो रंग को बाबा कहते हैं रग को पूरा ना समझने कारण अच्छे अच्छे भी चले जाते हैं कहते हैं साथ रोज टाइम नहीं है क्या करें कोई कहते हैं दर्शन कराओ बोलो पहले आकर समझो किसके पास आये हो परम पिता परमात्मा से तुम्हारा क्या संबंद है ब्रह्मा कुमारी तो तुम ठहरे न बाबा कहते ब्रह्मा कुमार कुमारी तो तुम ठहरे न सिव बाबा के पोत्रे सो ब्रह्मा के बच्चे हो गए बाप स्वर्ग का रचियता है तो जरूर वर्सा देता होगा राज योग सिकलाता होगा समझा कर फिर लिख लेना चाहिए बाबा कहते समझा कर फिर लिखा लेना चाहिए एक दिन में भी कोई अच्छा समझ सकता है ऐसे तीखे निकलेंगे जो बहुत गेलप करेंगे अच्छा मीठे मीठे सिकलदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौनिंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चो को नमस्ते हम सब रूहानी बच्चो की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मौनिंग और नमस्ते धार्णा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते पहली पॉइंट बाबा कहते अमरत बेले उठ बाप को प्यार से याद कर आत्म अभिमानी बनने की महनत करनी है याद के बल से विकारों की कट उतारनी है अमरत बेले उठ बाप को प्यार से याद कर आत्म अभिमानी बनने की महनत करनी है याद के बल से विकारों की कट उतारनी है दूसरी पैंट बाबा कहते घर ग्रस्त में रहते कमल फूल समान बनने का कोर्ष उठाना है हर एक की रग अर्थवा लगन देखकर ग्यान देना है घर ग्रस्त में रहते कमल फूल समान बनने का कोर्ष उठाना है हर एक की रग अर्थवा लगन देखकर ग्यान देना है वर्दान दिया बाबा ने वर्दान में बाबा कहते सिक्छक बनने के साथ रहम दिल की भावना द्वारा छमा करने वाले माश्टर मर्सिफुल भाव। माश्टर मर्सिफुल बनो, रहम दिल भन छमा करो तो यह छमा करना ही सिक्छा देना हो जाएगा सिर्फ सिक्छक नहीं बनना छमा करना है इन संसकारों से ही सब को दुआएं दे सकेंगे अभी से दुआएं देने के संसकार पक्के करो तो आपके जड़ चित्रों से भी दुआएं लेते रहेंगे इसके लिए हर कदम स्रीमत प्रमान चलते हुए दुआओं का खजाना भरपूर करो स्लोगन में बाबा कहते जिनकी जोली परमात्म दुआओं से भरपूर है उनके पास माया आ नहीं सकती जिनकी जोली परमात्म दुआओं से भरपूर है उनके पास माया आ नहीं सकती तो ये थे बाबा के 27 जुलाई 2022 के महावाक्ये अच्छा ओम शान्ती